नमस्कार दोस्तों बहुत बास्वागत है आपका ओके क्रेजिट में मैं हूँ आपकी साथ तमन्ना और आप जिस बिजनस के मैं बात करने वाली हूँ वो बहुत जादा चलने वाला है आप अटो रिपेरिंग का बिजनस अब इस बिजनस में क्या खास बात है क्या कुछ आपको डीटेल में समझाऊंगी लेकिन उससे पहले आपको हमारे चानल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और वीडियो को अंतख देखना पड़ेगा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा कि आपको हमारे वीडियो कैसे लग उनकी रिपेरिंग के बारे में तो इस चीज का अंदाज़ा आप इस चीज से लगा सकते हैं कि जब आप किसी वरक्शॉप में जाते हैं अपनी गाड़ी की सर्विसिंग ही करानी होती है माल लीजिए तो वह सर्विसिंग उसी वक्त नहीं हो जाती कई घंटे या फिर कुछ कई दिन आपको इंपजार करना पड़ता है यानिकि ऊल्रेडी इतना सारा काम है कि आपको wait करना पड़ता है आप waiting में होते हैं वैसे ही जब 稱讚 की बारे आती है गाड़ी को repair करना है स्कूटर को repair करना है किसी भी वहान को repair करना है, तो वो आपसे कुछ घंटे या फिर कुछ दिनों की महौलत मांगते हैं, दिन शायद जाधा appropriate रहेगा, कुछ दिनों बाद वो आपको गाड़ी देते हैं repair करके, तो आप सोचे कि इस business में कितना जाधा आपको मुनाफ़ा हो सकता है, कितने ग्रहक आपके बन सकते हैं, और गाड़ी, स्कूटर, ऐसी चीजें हैं, जो आम तोर पर आजकल हर किसी के घर में मिल जाती है, तो ऐसे में आप इस business को शुरू कर सकते हैं, अच्छा खासा मुनाफ़ा कमा सकते हैं, लेकिन कुछ बाते हैं, जो आपको मंते नजार रखनी होगी, क् अच्छा सा business plan बनाना चाहिए, इस business plan में आपको automobile repairing center के लिए garage की तलाश करनी चाहिए, उसके बाद center में लगने वाली लागत की पूंजी की विवस्ता करनी होगी, कुशल करमचारियों को देने वाली salary, marketing का खर्चा, पानी बिजली का खर्चा, और जारों, मशीनों का बिजनस plan में जिक्र होना चाहिए, साथे repairing center को चलाने के लिए पूरा हिसाब किताब भी business plan में होना चाहिए, इससे आपको business शिरू करने में काफी सुविधा होगी, business भी कामयाब होगा, हाँ, यदि आप business plan स्वेम नहीं बना सकते हैं, तो अपने परीचित या दूर दराज के किसी business man से जानकारी लेकर ये business plan बना सकते हैं, बिजनस plan बनाने के बाद आपको automobile repairing center के लिए अच्छी location तलाश नहीं होगी, अच्छी location ही इस business की असली जान है, इसके अलावा आप उस शेत्र में center ना खुलें, जहां पहले से कोई अच्छा खासा repairing center चल रहा हो, इसलिए आपको थोड़ा सोच समझ कर थोड़ी महंगी लेकिन अच्छा business देने वाली जगा तलाश नहीं होगी, इस तरह की ये जगाएं हो सकती है प्रमुक, पेट्रोल पंप के आसपास, parking के आसपास, transport hub के आसपास, बड़े bus stop के आसपास, posh colonies के आसपास, education hub के आसपास, port का चहरी के आसपास, industry area के आसपास, अनुभव भी चाहिए, automobile repair center business शुरू करने के लिए इस line का अनुभव होना चाहिए, यदि आपके पास अनुभव है तो बहुत अच्छा है, यदि आप स्वेंवे कांग करना चाहते हैं, तो विभेन education centers में इसका course करके अनुभव ले सकते हैं, य आजार और उपकरण लेकिन jack, wheel balancer, brake lid, जैसे बड़े उपकरण सस्ते नहीं खरीदने चाहिए, ये महंगे और branded company से ही खरीदने चाहिए Automobile Repairing में कौन-कौन सी service शामिल होती है इस कारोबार में कार या वाहनों की धुलाई, horn, light की मरम्मत का कारे, engine accelerator, gear, shocker repair, कार और अन्य वाहनों में लगे AC के repairing, wheel balancing and alignment आदी, oil बदलिकी service जैसे engine oil, gear oil और steering oil आदी, कार की polishing service, battery service आदी Automobile Repairing में काम आने वाले औजार, screwdrivers, cassette, हथोडे cassette, toque wrench, shaft wrench, kick wrench, impact wrench, oil filter wrench, oil drip pan, bolt extractors, p-bar, callless drill, fuse, with-bue tape, vice grips, sarota, allen or talker's bits, panel, bench, jack stand, ramps, battery charger और jumper इस business को करने के लिए कौन-कौन से license चाहिए उद्धियोग विभाग में firm का registration कराएं, GST नंबर के लिए registration कराएं, local authority से trade license ले, production नियंत्रक विभाग से license बनवाना होगा, MSME, ASI से registration कराएं, trademark से अपनी firm का registration कराएं इस business को शुरू करने में कितनी लागत आ सकती है Automobile Repairing Center खोलने में कितनी लागत आती है ये business मैं द्वारा चुनेगर business level पर निर्फर करता है ये business 3 level पर किया जा सकता है, छोटा, medium, बड़ा चोट और medium level पर business में लागत इसमें छोटी और medium level पर business के लिए इस्तेमाल होने वाले आज़ारां की लागत एक लाग से पांच लाग के आसपास आ सकती है इसके लावा इन दोनों तोरह के business के ग्यारज के लिए 1500 से 2000 वर्क फीच जगा की ज़रूरत होती है इसके कीमत विभिन शेहरों की विभिन लोकेशन की हिसाब से अलग लग होती है इसके लावा काम करने वाले करमचारियों की salary और बिजली पानी का खर्चा मिला कर छोटे और medium level पर business शुरू करने के लिए 10-15 लाग उपे तक की लागत आ सकती है बड़े level पर business की लागत बड़े level पर business शुरू करने के लिए 3000 वरक फीट की जगा चाहिए इतने बड़े business के लिए tools वगेरा पर 25 लाग उपे तक का खर्च हो सकता है इस business में यदि आपकी जमीन और आप swim mechanic हैं तो कम खर्चा आएगा वरना आपके करमचारियों को salary भी देनी पड़ेगी बिजली पानी का खर्चा भी उठाना होगा उने वाले सब ही खर्चे जोड लिए जाएं तो इस business शुरू करने इसमें 50 से 60 लाग उपे की लागत लगेगी इस business को शुरू करने में पहली बार अधिक लागत लगती है इसलिए पहले वर्च में मुनाफ़ की उमीद करना सही नहीं होगा पहले वर्च में business से जम जाने और आपकी टूल्स पर लगाई गई लागत वापस आने के बाद मुनाफ़ भी शुरू हो जाएगा जैसे जैसे ये business आगे बढ़ता जाएगा वैसे वैसे मुनाफ़ बढ़ता जाएगा पहले वर्च में यदि मुनाफ़ आपको 5% भी जाए तो उसे बोनस ही समझना चाहिए दूसरे वर्च से ये business आपको 20-30% तक मुनाफ़ देगा इसके बाद ये मुनाफ़ पचास से 60% तक पहुंच सकता है